नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपके अपने चैनल एके उल्रंड में दोस्तो आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे जहारखन नियोजन निती के बारे में इसके लब आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि नियोजन निती में आखिर क्या कुछ बड़ा बदला हो रहा है इसके लब आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि आखिर 11th JPSC कब तक आने की संभवना है इसके लावा आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि एजेंसी के चेन में क्या है देरी इसके लावा आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि जे एससे सीजल जहारखन पुलिस दरोगा 11 जेपीएसी समेत सभी भरती परकिरिया में आखिर क्या है देरी इसके बारे में ड इटेल में डिसकस करेंगे तो चली स्टार्ट करते हैं फ्रेंट से स्टार्ट करने सपहले अगर आप हमाई चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो चली स्टार्ट करते हैं आप इस वीडियो के इंट तक बने रहेंगे और ध्या आपको बता दे किया जो नोटिस रिलीज किया गया था आयोग के द्वारा वह एक्जाम कंड़क्ट करने वाली एजेंसी के लिए है आपको बता दे कि इसमें बताए गया है सेलेक्शन अप सुटेबल कैंड़ेट्स फोर रिकूरूटमेंट टू गूरूप बी यानि कि नन ग एजेंसी एक्जाम कंड़क्ट करेगी यानि कि जहारखन स्टाफ सेलेक्शन कमिशन के द्वारा जो भी एक्जाम होंगे और जो एजेंसी इस एक्जाम को कंड़क्ट करेगा उसके बारे में आखिर क्या क्राइटेरिया होने चाहिए एक्जाम कैसे कंड़क्ट कराना है इस एक्जाम का टेंडर लेगी उस एजेंसी के द्वारा जो भी एक्जाम कंडर्ट के जाएंगे वह दिया गया है आप देख सकते हैं इस पे कंबाइंड ग्रेजुएट लेबल एक्जामिनेशन है कंबाइंड हाइयर सेकेंडरी यानि की 10th प्लस 2 लेबल एक्जामिनेशन है बाइंड मेर्टिक यानि की 10th लेबल एक्जामिनेशन, रिक्रुट्मेंट एक्जामिनेशन फोर कॉंस्टेबल सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर इन जहारखन प्लिस एंड एक्साइड दिपार्टमेंट और वह नेक्स्ट आपको बुता दी की रि पोस्ट और यानि की JSC के एक्जाम कंड़क्ट करने के लिए जो भी एजनसी टेंडर लेगी उसके द्वारा डिपार्टमेंटल एक्जाम भी कंड़क्ट के जाएगा और आपको बुता दी की डिपार्टमेंटल एक्जाम जो है वह वन पोस्ट और पोस्ट में पर्मोशन क के लिए यह कंड़क्ट के जाएगा और यह जो एक्जाम होगा वह इसी एजेंसी के द्वारा कराये जाएगा जो भी एजेंसी जे एससी का एक्जाम कंड़क्ट करेगी आपको बता दी कि जो भी एजेंसी इसका टेंडर लेगी जे एससी एक्जाम कंड़क्ट कराने के लिए उन्हें इन सभी exams को conduct कराना होगा चली next बात करते हैं next जो आपके काम के आपको बता दी कि आपका exam कैसे conduct के जाएगा इसका process दिया गया है सबसे पले candidates fill application online आप अपना application form online fill up करेंगे इसके बाद आपका preliminary scrutiny होगा applications का और जो applications qualified होंगे वह इधर जाएंगे यह सजो qualified नहीं होंगे यानि कि scrutiny करने के बाद application form जिसका अच्छी तरीके से fill up नहीं होगा उस application form को reject कर दिया जागा जिनका photo signature या भी completely जिनका fill up नहीं होगा वैसे application form को reject कर दिया जागे यानि कि application form reject हो जागा और जिनका application form ठीक से भरा होगा उनका accept कर जागा और accept करने के बाद allotment of exam center and venue यानि कि exam center और venue यानि कि place और center allot कर जागा इसके बाद issue of admit card admit card जारी कर जागा और इसके बाद candidates rich exam venue candidate जो है हुआ exam center पर पहुँचेंगे undergo security check-up inter exam venue और security check-up होने के बाद वे अपने exam center के अंदर परवेश करेंगे इसके बाद candidates का exam जो होगा OMR और computer based exam होगा जो भी exam आपका offline mode में होगा यानि कि OMR होगा वा OMR based होगा और जो CBT mode में होगा online exam होगा computer based exam होगा वा CBT mode में होगा यानि कि आयोग के द्वारा पूरा खाका त्यार किया गया कि कैसे आपको exam conduct कराना इसके बारे में चली next बात करते हैं next आप देख सकते हैं कि इसमें detail में बताये गया है कि कैसे security check-up होगा CCTV का arrangement कैसे होगा इसके बारे में detail में इसमिर दिया गया है इसके लावा इस notice में ये भी बताये गया है कि exam का pattern कैसा होगा आप देख सकते हैं कि paper 1, paper 2 और paper 3 होगा paper 1 में 120 MCQ questions देखने को लेंगे paper 2 में आपको 100 MCQ questions देखने को लेंगे इसके लावा आपको paper 3 में 150 MCQ questions देखने को लेंगे चली next discuss करते हैं नेक्स्ट इसमें बतायेगा है कि जो questions paper जो state किया जाएगा agency की दवारा उसमें 30 percentage होगा 40% questions होगे वह average होगे और 30% questions को tough रखा जाएगा चली next बात करते हैं और वह next आपको बता दे कि this में also vary from examination to examination या examination to examination या vary भी करेगा चली next बात करते हैं penalties के बार में आप देख सकते हैं कि आयो के दवारे साब साब पस्परस्ट किया गया है for every wrong questions रुपेज 25,000 विल बी payable by the agency to the commission यानि कि commission को 25,000 एजेंसी को pay करना होगा for every wrong questions यानि कि एक भी questions अगर रॉंग बनाएंगे तो commission को agency के दवारा 25,000 पे करना होगा यानि कि एक questions रॉंग होगा तो agency को 25,000 का जुर्माना 25,000 का हरजाना commission को pay करना होगा चलिए next बात करते हैं कि अंठावन पन्ने के जो notice release क्या गया है JSC के दवारा यानि कायोग के दवारा या exam conduct कराने वाली agency के लिए है आपके मन में या प्रश्ण उठना सभाविक है कि आखिर agency के chain में क्या है देरी आपको बता दी कि agency के chain करने में और tender को fill up करने में लगभग 3 महिने के समय आपका निकल जाएगा ऐसे में आपका March जो है व चुका है भासा पेपर में आकिर क्या बदलाओ किया गया आपको बुता दे कि नियोजन नीती में 10 और 12 का जो criteria जहारखन से रखा गया था 10 और 12 का criteria जो जहारखन राज से रखा गया था इसे हटा दिया गया है इसके लाब आपको बुता दे कि paper 2 में paper 2 में Hindi और English को add किया ग किया गया है आपको एक भाए फिर से असपस्ट कर देना चाहते हैं कि पेपर टो में हिंदी और इंग्लिश लैंगेज को एड किया गया है और 1012 के क्राइटेरिया को जो नए नियोजन निती जो संसोधन करके तयार किया रहा है उसमें 1012 के क्राइटेरिया जो जहारखंट इसके लावा आपको बता दे कि जब नई न्यूजन निती पॉब्लिस होगी इसके बाद फिर से form को fill up करने का और edit करने का options मिलेगा जिन्हें अपना language को यानि कि paper to को language को change करना है जिन्हें हिंदी select करना है इसके लावा जो 10 और 12 की पढ़ाई जहार खंड आज के बाहर से किये हैं उन्हें मौका दिया जाएगा फिर से form fill up करने का और इसके लावा जिन्हें अपना language बदलना है पेपर 2 में जिन्हें अपना language change करना है जिन्हें हिंदी select करना है उन्हें भी मौका दिया जाएगा और paper 1 का paper 2 का paper 3 का सभी के exam pattern syllabus सभी same होगा आपको बता दे कि आपका paper 2 में हिंदी और English को add किया रहा है और वहीं आपको बता दे कि 10-12 के criteria को खतम क्या जा रहा है शुत्रों के हवाले से यही खबर निकल का रही है वहीं आपको बता दे कि यह सभी परकिरिया को पूरा करने मापका कि JPSC के दोवारा tentative calendar release किया गया है for the year 2023 आप देख सकते हैं कि इसमें 11 JPSC का कहीं भी जीक्र नहीं किया गया है और यह जो tentative calendar release किया गया है वह 17 जनवरी 2013 से लेकर जो भी exam इसमें conduct होंगे वह 28 March 2013 तक का दिया गया इसका मतलब है कि आपका जो 11th JPSC का notification जो release होगा वह March के बाद यानि कि April 2013 में release होने की संभावना 11th JPSC April 2013 में release होने की संभावना है इसे release होने में इसके लवा form को edit होने में और फिर से summit होने में एजेंसी के chain में भी देरी हो सकती है यानि कि April से पहले कुछ भी संभाव नहीं है यहां पे April से पहले कोई भी exam जहारखन में नहीं होने जा रहा ऐसे में अब आपको क्या करना है इसके बारे में डिसकस करते हैं आप देख सकते हैं कि I.O. के दवारे यानि कि staff selection commission के दवारा tentative calendar release किया गया है for the year 2023-2024 के लिए आप देख सकते हैं कि SSC के दवारा जो भी exam conduct के जागा उसका notification कब release होगा कब से online होगा online का closing date क्या है और date of tentative exam क्या है सभी इसमें दिया गया है आप देख सकते हैं यानि कि tentative calendar I.O. के दवारा SSC के दवारे release किया गया है आप देख सकते हैं इसके PDF आपको telegram channel पर भी provide कर दिया गया है आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं इसकिलावा आपको बता देख कि tentative calendar for the year 2023-2024 और आपको बता देख सकते हैं कि यह बैंक का tentative calendar रिलीज किया गया है और नेक्स्ट आपको बता देख कि बैंक और SSE के आप फोर्द एयर 2023-2024 के लिए एक्जाम calendar रिलीज कर दिया गया है कौन से एक्जाम कब होगा और आपका application form कब फिल अफोगा उसका last date कब है शारा उसमें दिया हुआ है इसके लावा आपको बता देख कि इंडियन रिल्वे का भी एप्रोक्स 1.5 लाक्स additional new recruitment जो है वह अंडर प्रोसेस है और 2023-2024 में इंडियन रिल्वे में लगभग 10 लाग पोस्ट पे वेकेंसी रिलीज होगा इसलिए आप हाथ पे हाथ धरे नही बैठे रहेंगे सिफ जारखन के बरोसे नहीं बैठे रहेंगे जारखन के भी त्यारी आप साइट से करते रहेंगे लेकिन फर्स्ट प्रायोटी आप सेंट्रल लेवल वेकेंसीज को ही दें ध्यान देंगे एससी बैंक और यलीज कर दिया गा है इसके लावा साइट से भी बहुत सारी एक्जाम का नोटिफिकेशन रिलीज किया रहा है MTSI भी आप देख सकते हैं इसके लावा LICAAO का भी notification रिलीज किया गया इसके लावा आप other states का भी form फिल अप करेंगे सिफ जहारखंड के भरोसे नहीं बैठे रहेंगे कि जहारखंड का कोई भरोसा नहीं है आपका किसी भी stage में आपका application फोर्म आपका vacancy जो है वरद हो जाएगा तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो का अपने दोस्तों तक अपने भाई बंधू तक अवा सेर करके उन्हें भी inform कर देंगे कि जहारखंड पुलिस दरोगा 11 जपीसी समय सभी भरती परकिरिया में हो सकती है देरी तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत